तो देखो अभी हमने अब नोट्स उड़ गया भाई, अब रिकॉर्डिंग अब तुम लोग को देख के करना पड़ेगा। देखो यहाँ पर हमने अभी ये समझ लिया कि अगर हमें टाइम ज़ीरो पर, यार कुछ भी लिखो नहीं भाई, टाइम पास नहीं करो। हमने देखो ये समझ लिया कि अगर टाइम ज़ीरो पर हमें y equal to f of x दिया, इसका मतलब क्या दिया, टाइम ज़ीरो पे हमें हर एक पार्टिकल का क्या डिस्प्लेसमेंट है, क्या y है वो पता है, तो हम वहाँ पे इक्वेशन ऑफ़ वेव लिखना समझ गए ना। अभी हमें टाइम ज़ीरो पे हर एक का दिया था। अब हम लोग दूसरा देख रहे हैं एक सेकंड तरीका इक्वेशन ऑफ़ वेव लिखने का, जिसमें हमें केवल एक पार्टिकल का पता है, x equal to zero पे जो पार्टिकल है, और ये कैसे ऑसिलेट कर रहा है उसका हमें फ़ंक्शन पता है ना, y equal to f of t। यहाँ का पार्टिकल अपनी जगह ऑसिलेट कर रहा है और उसका हमें फ़ंक्शन पता है। ये किस पार्टिकल का है, x equal to zero पे जो पार्टिकल है ना, वो पार्टिकल अपनी जगह ऑसिलेट कर रहा है, हम जो टाइम डालेंगे उस टाइम का उसका y मिल जाएगा। और हमें चाहिए कोई आगे वाले पार्टिकल का कोई भी टाइम t पे क्या डिस्प्लेसमेंट है, ये कंटिन्यूअसली अपनी जगह ऑसिलेट कर रहा है। तो वहाँ पे आप क्या करोगे, देखो यहाँ पे जो कुछ भी होगा वही डिस्टरबेंस आगे ट्रेवल करके जाएगा, है कि नहीं। यहाँ पे जो भी डिस्टरबेंस क्रिएट होता जा रहा है वो आगे जाता जाएगा। तो जो चीज भी यहाँ पे होगी वो थोड़ी देर बाद यहाँ होगी ना, ये बात समझ आ रही है। जो कुछ भी अभी x equal to zero पे होगा वो थोड़ी देर बाद x वाले पार्टिकल पे भी होगा। आपके पास इसका डिस्प्लेसमेंट निकालने का फ़ंक्शन नहीं है, आपके पास x पे जो पार्टिकल है उसका डिस्प्लेसमेंट निकालने का फ़ंक्शन नहीं है, लेकिन इसका फ़ंक्शन है। तो आप क्या चाहते हो कि मैं इसका यूज़, इसका कोई भी टाइम पे डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो मैं उसके लिए यहाँ से निकालूं, तो कैसे निकाल सकता हूँ? मैं ऐसे सोचूँगा कि अगर मुझे टाइम टी पे, अभी टाइम टी पे यहाँ पे इसका डिस्प्लेसमेंट चाहिए, तो मैं ये सोचूँगा कि जो कुछ भी अभी यहाँ हो रहा है वो थोड़ी देर पहले यहाँ हो चुका है। कितनी देर पहले यहाँ हो चुका होगा? अगर ये we speed से वेव आई है तो उसको आगे आने में कितना टाइम लगा होगा? एक्स बाई we time लगा होगा ना। तो जो कुछ भी यहाँ पे हो रहा है वो यहाँ पे ऑलरेडी हो चुका है। कितनी देर पहले हो चुका है? एक्स बाई we time पहले। तो अगर अभी टाइम यहाँ टी हो रहा है तो यहाँ पे उस टाइम पे टाइम क्या रहा होगा? T minus x by v.
अगर यहाँ पे अभी टाइम टी हो रहा है तो यहाँ पे टाइम क्या रहा होगा उस टाइम पे? T minus x by v. तो इस टाइम पे जो भी यहाँ का डिस्प्लेसमेंट है, वही डिस्प्लेसमेंट आप बोल सकते हो टाइम टी पे यहाँ पे होगा। तो आपको इसका डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो आप क्या लिखोगे? आप x वाले पार्टिकल का कोई टाइम टी पे डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो आप क्या लिखोगे? इस वाले में ही टाइम को x minus we से रिप्लेस कर दोगे। ठीक है, समझ आ रहा है? हमारे पास किसका फ़ंक्शन था? X equal to zero वाले पार्टिकल का फ़ंक्शन था। आवाज़ अभी क्लियर हो गई है क्या? अभी कोई टाइम पास नहीं भाई, जल्दी बताओ ना। अगर हमें x equal to zero वाले पार्टिकल का फ़ंक्शन पता था तो हम कोई भी x वाले पार्टिकल का कोई टाइम t पे निकाल सकते हैं ये मेथड लगा करके। और अगर यहाँ पे वेव अपोजिट में जा रही होती है, निगेटिव एक्स एक्सिस में जा रही होती तो उस टाइम पे क्या हो जाता है, जहाँ पे माइनस है वहाँ पे प्लस हो जाता। ठीक है, समझो ना। अगर वेव ये निगेटिव डायरेक्शन में जा रहा होगा, अभी यहाँ पे ये क्या है, अगर यहाँ पे पार्टिकल ओसिलेट कर रहा है और वेव इधर को जा रहा है तो उस टाइम पे क्या होगा, हमें इसका फ़ंक्शन पता था तो हमें वेव की इक्वेशन लिखनी होगी, तो हम क्या लिख देंगे, y equal to f of t plus x by v. अगर वेव निगेटिव में जा रहा है, आप ये चीज यहाँ से भी सोच सकते हो, अगर वेव निगेटिव में जा रहा है, इधर से वेव आ रहा होता ना, ना निगेटिव में जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि निगेटिव एक्सिस में ही जा रहा है, ऐसा नहीं है ना। वेव मान लो जैसे यहाँ पे सोचो, इसी डायग्राम में सोचो, वेव इधर से आ रहा है, तो जो चीज यहाँ अभी होगी वो यहाँ पे बाद में होगी, t plus x by v time बाद होगी। और आपको x इक्वल टू ज़ीरो वाले पार्टिकल का पता था, यहाँ x पे जो चीज अभी हो रही है वो यहाँ पे इस बार बाद में होगी ना, और इधर आ रहा होता तो पहले होगी। तो ऐसे करके सोचना है ना, ये ज़रूरी नहीं कि ये डायग्राम ना, इसी डायग्राम में हम लोग देख लेंगे, ये हटा दो डायग्राम। अगर वेव नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहा होगा तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, y equal to f of t plus x by v, अगर v negative में है, और यहाँ पे v क्या है, पॉजिटिव में है। ये बात सबको समझ आई कि अगर मान लो वेव डिस्टर्बेंस ऐसे ट्रेवल करके जा रहा है ना, कोई हो सकता है इधर सोर्स लगा है, वो ओसिलेट करके वेव भेज रहा है और आपको इसको ये कैसे ओसिलेट कर रहा है उसका फ़ंक्शन आपके पास दिया हुआ है। तो जो चीज़ यहाँ होगा, यहाँ पे बाद में होगा ना, अगर अभी टाइम टी है तो यहाँ पे t plus x by v time हो चुका होगा। तो इसलिए वहाँ पे टी की जगह t plus x by v डाल देंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सबको? क्लियर है बच्चों? तो अब देखो हमने इतना समझ लिया है, यही मेन पार्ट था जो अब तक समझा ना। अब आगे का पार्ट आसान है ना। हमने देखो ये समझ लिया कि जब भी y equal to f of x दिया होगा तो वहाँ पे वेव की इक्वेशन लिखने का तरीका क्या है? X minus we T कर देंगे जब वेव पॉजिटिव में जा रहा है और x plus we T कर देंगे जब वेव निगेटिव में जा रहा है। और अगर हमें y equal to f of t दिया है, जब y equal to f of x दिया होगा तो उस टाइम पे t zero रहा होगा, जब y equal to f of t दिया होगा तो वहाँ पे x zero रहा होगा। ये कोई वीडियो ऑन नहीं करो यार, बार बार वो पैनल आ जाता है, मुझे लिखने में डिस्टर्बेंस होता है ना। तो जब भी f of t दिया होगा तो वहाँ पे आप इक्वेशन ऑफ़ वेव कैसे लिखते हो? T को रिप्लेस कर देते हो t minus x by v से। ये अब याद कर लो ना, बार बार इतना पंचायत नहीं करेंगे ना जो ये समझे हुए हैं ना, डायरेक्ट याद रखेंगे कि ऐसे करते हैं। जब वे पॉजिटिव में जा रहा होगा तो ये और निगेटिव में जा रहा होगा तो ये, नहीं ये आपको दोनों याद रखने हैं। Y equal to f x दिया है तो क्या करना है और y equal to f of t दिया है तो क्या करना है। आर्यन बेटा पॉजिटिव निगेटिव का मतलब अगर कोई चीज पॉजिटिव एक्स एक्सिस के अलोंग चल रही तो वो पॉजिटिव है। एक्स एक्सिस पे पोजीशन नहीं देखना है, उसका डायरेक्शन देखना है। अगर वो निगेटिव एक्स एक्सिस के अलोंग जा रही है तो वो निगेटिव डायरेक्शन में जा रही है। वेव का डायरेक्शन देखना है ना, किस पोजीशन पे ये नहीं देखना है कि वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे या निगेटिव एक्स एक्सिस पे। वेलोसिटी वेक्टर टाइप, हाँ ना, वेलोसिटी का डायरेक्शन देखना है। तो ये दो चीजें हमारी मेन है। ये होने के बाद अब हम लोग वेव आगे जल्दी जल्दी अब समझ सकते हैं। तो ये आप एक बार अच्छे से और रिवाइज कर लेना। नेक्स्ट क्लास में इन दोनों पे मैं प्रॉब्लम कराऊँगा, फिर हम लोग एनर्जी वगैरह देखेंगे, वेलोसिटी वगैरह निकालना सीखेंगे। ठीक है, फिर अब ये क्लोज कर रहा हूँ। आज होमवर्क में कुछ नहीं है, अपना वही मैग्नेटिज्म, ईएमआई और एसी इनके एक्सरसाइज टू कंप्लीट करो। नेक्स्ट थर्सडे को हम लोग मैग्नेटिज्म का अब एक्सरसाइज टू डिस्कस करेंगे ना। वेव का एक्सरसाइज मैं ट्राई करूँगा कि साथ साथ कराता जाऊँ। At least exercise one wave का मैं ट्राई करूँगा कि पढ़ाने के साथ साथ ही करा दूँ।
ठीक है, अब क्लोज कर रहा हूँ ना।